प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के जनम दिवस के अवसर पर भाजपा सेवा पकवाडा मना रही है। इसी कड़ी में पूर्व मुख्य मंत्री जराम ठाकुर ने शिमला में प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के जीवन से जुड़ी घटनाओं और दस वर्षों की जनकल्यानकारी यूजनाओं पर अधारित प्रजर्शनी का शुभरंब किया आज हमेरे देश के यशास्वी पढ़ान मंत्री नरेंदर मोदी जीवन की अलग अलग परस्थितियों में अलग अलग पड़ाव में से गुजरते हुए चौत्तर बर्ष का उनका आयू का ये परव हम बहुत उत्सा के साथ मना रहे हैं और मुझे इस बात की प्रसंता है के सत्रा तारिक को मोदी जी का जनम दिन पूरे देश बर में ही नहीं पूरे दुनिया में बड़े जोश के साथ मनाये गया और उसी संदर्व में एक सेवा पक्वाड़ा के रूप में हमारे कारे करम सेवा के कारे जो है पार्टी पूरे देश बर में 15 दिन तक करती रहेगी और आज विधिवत जो है यहां शिमला के रिजमेदान में हम यहां पर मोदी जी के जीवन की इस यात्रा की जो एक जहलक जो है लोगों के सामने यहां पर प्रस्तुत करने के लिए परदर्शनी के रूप में यहां लगा रहे हैं और मुझे इस बात की खुशी है कि ऐसा जीवन जो हर व्यक्ति के लिए प्रेर ना देता है आप देख सकते हैं मुझे लगता है कि अगर आप प्रदर्शनी में जाएंगी छोटा सा घर और उस घर में जहां उन्हें बढ़नागर में जहां उन्हें जन्म लिया 17 स्टंबर 1945 को और उसके पश्यात उस यात्रक के जीवन की जीवन की जीवन के अलग अलग पड़ाव का इस पर जिकर है बहुत संगर्श के जीवन में से हो करके गुजरे हैं और बच्पन से ले करके अभी तक कि बहुत सारी घटनाओं का ये परदर्शनी जो है वो यहां पर जिकर करती है वीडियो से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अभी